आज हम लोग कंपाउल इंटर्स पर बात करेंगें कंपाउल इंटर्स में जो यूजवल मिथड है मतलब अमाउंट निकालना यह तरीका कॉंपिटिटिव इंटर्स के लिए सुटबल नहीं है हम इसको वन लाइन वन स्कील में बनाते हैं पहले भी एक कुष्चिन इस तरह से सॉल्ट किया जा चुका है आज हम लोग फिर करेंगे सबसे पहले में आपको क्वेश्चिन बोल देताम कि दे कमपाउंट इस्ट अन रुपीज एट थाउज़न अट रेक ओप टेन परसें पर अनम कंपाउंड हाफ यह ली फार वन अन हाफ यह जाज एस दो आठ हजार रुपे का टेन परसेंट पर अनम के रेट से वन अन हाफ यह में डेड़ वर्स में कमपाउंट इस्ट क्या होगा जबकि इंट्रेस्ट कमपाउंड होता है हाफ यह यह यानि व्याज सैयोजित होता है अर्दवार से इसको बनाओगा लेकिन जो लोग कमपाउंड इंट्रेस्ट से बिलकुल परिशित नहीं है वो इसके कुछ टर्म्स को समझ लें कमपाउंड इंट्रेस्ट में इंट्रेस्ट इस कमपाउंड हाफ यह ली कहा लिए इसका मतलब यह है कि वो पीरियड जिसके बाद इंट्रेस्ट को प्रिंसिपल में एड करते हैं कि नया principle काइदा होता है, compounding period में होता क्या है, एक principle होता है, कुछ rate होता है, कोई time होता है, उस time में उस rate से उसका interest निकालते हैं और add कर देते हैं जो कि इस compounding period के लिए amount होता है, और यही amount principle बन जाता है, अगले compounding period के लिए, फिर से यह principle होता है, rate होता है, इसको add करके जो amount बनाते हैं, वो principle बन जाता है अगले period के लिए, यह वो period क्या है, जिसके बाद की interest को add करते हैं, so that की नया principle पैदा होता है, कुछ बोला ना जाया, तो यह one year होता है, लेकिन बोलने के लिए कुछ भी बोलाया सकता है, half yearly, quarterly, like that, quarterly, आपको सोचना है, कि how many half years are there, first, तो time है, one and half years, तो one and half years में, half years कितने होंगे, three होंगे, यानि three times यह बाते होंगे, three times interest निकाल निकाल के add करना पड़ेगा, rate हमेशा दिया होता है, percent per annum में, 10 percent per annum is there, लेकिन मुझे, मुझे half year में चाहिए, तो हो जाएगा 5 percent per annum, अगर यह three months होता, तो 5 percent भी ना होके 2.5 percent हो जाता है, तो हमारी question में क्या है, कि half year में 55 percent के हिसाब से 3 मार मिलेगा, ठीक है, अगर यह चीज़ें आप समझ दे हैं, तो आगे यह समझना बहुत आसान है, आई यह देखते हैं, इसको solve करते हैं, solve करना बहुत आसान है, आप देखें, हम लोग एक line draw करते हैं, चुकि three compounding periods हैं, इसलिए three parts में बात करते हैं, three times यह होगा, हमारा principle क्या है, हमारा principle क्या है, रुपीज 8000, हमारा principle है, रुपीज 8000, हमारा rate क्या है, 10% पारेनम, जो की, जो की, half year में होगा, 5% per compounding period, 5% per compounding period, यानि 5-5% करके तीन बार होगा, सबसे पहले हम लोग सिंपल निकालते हैं, 8000 का 5% क्या होगा, 10% 800, तो 5% 400, यानि 400 रुपीज simple interest मिलेगा, first compounding period में भी, यानि कि 6 वहने में, second में भी 400 ही मिलेगा, third में भी 400 ही मिलेगा, compound interest वाले को, इस 8000 का जो simple interest होता है, वो तु मिलेगा ही मिलेगा, compound interest में, 8000 का, वो interest जो simple interest के रूप में मिला था, 400, 400, 400, वो तो मिलेगा ही मिलेगा, यह मैं बार बार दोरा रहा हूं, यह आपको भी बार बार दोराना है, क्योंकि यह बात समझ में आती है, तो आगे कुछ नहीं है, simple को इसके अलावा कुछ न मिलेगा, लेकिन compound को मिलेगा, इस principle के अलावा, जो interest वगर पैदा हुए थे, वो भी principle का पार्ट होगा, आप देखिए, पहले compounding period के लिए 8000 के अलावा, और कुछ भी नहीं था, इसलिए कुछ भी extra नहीं मिला, 0, 0 मितलब, simple वाले को 400, और compound वाले को कितना जादा मिला, 0 जादा मिला, यानी की खोल मिला, 400 ही मिला, 400 ही मिला, next, next के लिए, compound वाले के लिए ये पूरा का पूरा भाग principle है, इसका लिया जादा है, इसका असरट लेना है, 5 percent होआ, 20, यानि सेकेंड ये सिंपल वाली को तो 400 मिला और ट्वंटी जादा मिला यानि कि 420 मिला फर्ड जब सुरू होगा तो सिंपल वाली को सिर्फ 400 मिला था ओर ये जो इंट्रस्ट अब तक पैदा हुआ है इसका भी 5% मिलेगा इसका मतलब यह सब add करके 5% लेंगे, लेकिन नहीं, हम add करके नहीं लेंगे, हम सबुनका अलग अलग लेंगे. अलग अलग लेने से क्या होगा जानते हैं, इसका 5% को 22, तो इन दूरों का 40 पहले ले लेता हैं गाण और फिर इसका 5%, 1, finished, simple interest was 1200, difference was 61, Simple interest who are 1200, difference who are 61, compound interest who are 1261, यही हमारा answer है, यही हमारा answer है, इस question में compound interest, पुशा गया था, यही हमारा answer है, okay, समझे, thank you.